हेलो दोस्तों, welcome to nursing academy. तो आज हम लोग इंडक्शन ऑफ लेबर को कंटिन्यू करने जा रहे हैं। तो आज हम लोग देखेंगे methods of induction of labour, कितने सारे मेथड्स हैं इंडक्शन ऑफ लेबर में, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हम लोग सबसे पहले देखेंगे method of induction of labour, ठीक है, क्या क्या मेथड्स हैं। तो मेनली इसमें फोर मेथड्स होते हैं। तो पहला मेथड्स है natural method, then second है mechanical method, then third है surgical method, then fourth है pharmacological method, ठीक है। तो सबसे पहले जो natural METHODS है उसमें हम लोग क्या क्या देखेंगे। तो पहला पॉइंट है इसमें relaxation, then visualization, then walking, then इसके बाद सेक्स, then है nipple stimulation, then है cumin tea, then इसके बाद है सेवरल herbs, then है accupressure, ठीक है। ये था natural method में। Then हम देखेंगे mechanical METHODS. तो mechanical METHODS में दो टाइप्स के होते हैं। पहला है hygroscopic dilator, then second है balloon dailator, ठीक है, ये mechanical method है। Then है surgical method. तो surgical method में देखेंगे तो पहला है stripping the membrane, then second है एमनियोटॉमी, then इसके बाद देखेंगे pharmacological method जो कि फोर्थ पॉइंट है। तो pharmacological METHODS इसमें फोर चार तो ड्रग यूज होते हैं। तो पहला है prostaglandin E two, then second है मिजोप्रोस्टॉल, then third है मिजोप्रिस्टिन, then fourth है ऑक्सीटोसिन इन्फ्यूजन। तो ये था हमारा overall method of induction of labour. तो हम लोग वन बाय वन स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे natural methods of induction of labour, ठीक है। तो इसमें हम लोग देखेंगे सबसे पहले relaxation, then visualization, then walking, then sex, then nipple stimulation, then cumin tea, then herbs, several herbs, then acupressure. तो वन बाय वन हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं relaxation. तो relaxation टेक्निक्स में जो प्रेग्नेंट वुमेन्स रहती है तो उसमें कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट कराने के लिए विजुअल एड्स दिखाया जाता है कि लेबर कैसे स्टार्ट होता है, उसका विजुअल एड्स दिखाया जाता है। तो वीडियो के थ्रू इसको दिखा सकते हैं कि जो नॉर्मल लेबर है वो कैसे स्टार्ट हो सकता है। तो ये जो है पेशेंट को टेंशन को भी रिलीव करता है और यूट्राइन कॉन्ट्रेक्शन में भी हेल्प करता है, ठीक है। तो ये था हमारा relaxation. Then हम सेकेंड पॉइंट देखेंगे, इसमें है visualization. तो इसमें क्या करते हैं, पेशेंट को बोलते हैं, जो प्रेग्नेंट वुमेन्स रहती हैं उनको बोलते हैं कि इमेजिन करें कि उनका यूट्रस जो है कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, ठीक है। तो ये हेल्प करता है, ये हिप्नोटिस हिप्नोसिस टाइप का रहता है जिसमें जो प्रेग्नेंट वुमेन्स रहती है वो इमेजिन करती है कि उसका यूट्रस कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है। तो इसमें भी हेल्प करता है प्रेग्नेंट वुमन के यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन में। तो ये भी लेबर में हेल्प करती है, ठीक है। Then third देखेंगे walking. तो इसमें क्या होता है, जो प्रेग्नेंट वुमेन्स अगर वॉक करती है तो जो उसका वेट जो रहता है, जो मतलब जो फीटस जो रहता है उसका जो फोर्स रहता है वो सर्विक्स की तरह जाता है जब वो वॉक करती है, तो जिसके कारण जो सर्विक्स होता है उसमें डायलेशन होता है एंड एफेसमेंट भी होता है। तो ये हेल्प करता है यूट्र डिलीवरी के समय में, ठीक है, एंड यूट्राइन कॉन्ट्रेक्शन में भी। तो ये था हमारा walking. Then हम फोर्थ देखेंगे सेक्स। तो सेक्स में क्या है, जो अगर ड्यूरिंग प्रेगनेंसी अगर तो जो नेचुरल ऑस्मोटिक डायलेटर होता है उसके एग्जाम्पल है जैसे कि लेमिनेरिया जेपोनियम, और जो सिंथेटिक ऑस्मोटिक डायलेटर है उसका नाम है लेमिकेस, लेमिसेल, ठीक है। ये था इंट्रोडक्शन। देन इसके देखते हैं हम लोग टेक्निक। तो हाइग्रोस्कोपिक डायलेटर को हम लोग कैसे इंसर्ट करेंगे, तो इसके टेक्निक्स हैं। तो सबसे पहले हम पेरिनियल एंड वेजाइना को स्टरलाइज करेंगे, ठीक है, क्लीन करेंगे एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन से। उसके बाद जो स्टरलाइज स्कैपुलम है उसको यूज़ करेंगे ताकि वो जो वेजाइना है वो ओपन हो जाए, ठीक है। देन डायलेटर को इंट्रोड्यूस करेंगे एंडोसर्विक्स में। देन इस दिस डायलेटर को प्रोग्रेसिवली इसको अंदर प्रेस करते जाएंगे तब तक कि ये एंडोसर्विक्स जो है वो फुल ना हो जाए, ठीक है। देन उसके बाद इसमें इसको वहाँ पे सेफ रखने के लिए या उसको स्टिक रखने के लिए इसमें क्या कहते हैं, स्टेराइल गॉज को, पैड को यूज़ किया जाता है ताकि वो उस एंडोसर्विक्स में ही मेंटेन रहे अपना पोजीशन में, ठीक है। तो ये डायलेटर क्या करता है, ये हेल्प करता है सर्विक्स को डायलेट करने में, तो इससे भी लेबर में हेल्प होता है, ठीक है। तो ये था हमारा हाइग्रोस्कोपिक डायलेटर। देन हम देखेंगे सेकेंड है बैलून डायलेटर। तो इसको बैलून डायलेटर को क्या बोलते हैं, ये कब यूज़ होता है, ये after the forty two weeks of gestation, मतलब कि जब इंडक्शन ऑफ लेबर कब करते हैं, जब वो फोर्टी टू वीक्स से भी ज़्यादा हो जा रहा है और लेबर स्टार्ट नहीं हो रहा है, तब ये वाला टेक्निक्स को यूज किया जाता है, ठीक है। तो इसमें क्या करते हैं, एक इंसर्ट किया जाता है कैथेटर को, वो कैथेटर फ्लूइड से फिल्ड रहता है, ठीक है। उसको सर्विक्स के थ्रू इंसर्ट किया जाता है और ये एक मैकेनिकल प्रेशर देता है सर्विक्स में ताकि वो डायलेट हो, ठीक है। देन इसमें हम फॉलिस कैथेटर यूज कर सकते हैं और इसके फिर हम देखेंगे इसके टेक्निक्स क्या हैं, ठीक है। तो टेक्निक्स में देखेंगे तो टेक्निक्स में आ, इसको क्या करते हैं, after the sterilization and draping the catheter is introduce, ठीक है। स्टरलाइजेशन के बाद जो कैथेटर है उसको स्टरलाइज करने के बाद उसको इंट्रोड्यूस किया जाता है सर्विक्स के अंदर और इसमें डायरेक्टली विजुअलाइज करके देख सकते हैं, मतलब अंदर इंसर्ट कर सकते हैं या फिर स्लाइडिंग फिंगर्स के थ्रू इसको इंसर्ट कर सकते हैं, ठीक है। और इसमें क्या, इसको किसके बीच में रखना है, इसको स्पेस रहना चाहिए between the amniotic membrane and the lower uterine segment, मतलब ये एमनियोटिक मेम्ब्रेन और लोअर यूट्राइन सेगमेंट के ये बीच में रहता है, ठीक है। और ये इसमें वहाँ जाके ये जो कैथेटर में जो बलून रहता है वो thirty to fifty M L of normal saline से फूल जाता है, मतलब वो इन्फ्लेट हो जाता है, ठीक है। और वहीं पे रिट्रैक्टेड रहता है ये और वो इंटरनल ओएस में और रेस्ट कंडीशन में रहता है, तो ये हेल्प करते हैं वहाँ को डायलेट करने में और यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन में भी, ठीक है। देन इसमें कांस्टेंट प्रेशर जो है अप्लाइड किया जाता है, तो ये कैथेटर के बाहर में एक और बैग को नॉर्मल सलाइन से फुल किया जाता है, वन लीटर नॉर्मल सलाइन रहता है। तो इसमें एक घंटे में लगभग दो से चार बार प्रेशर अप्लाई किया जाता है। तो जितना बार प्रेशर अप्लाई करेंगे उतना बार क्या होगा, वहाँ पे प्रेशर जनरेट होगा अंदर में एंडोसर्विक्स में। तो ये भी हेल्प करता है एंडोसर्विक्स को डायलेट होने में, ठीक है। देन कैथेटर को रिमूव कर देना है। जब कब करना है, जबकि रप्चर ऑफ द मेम्ब्रेन, मतलब मेम्ब्रेन जो है रप्चर हो जाए उस कंडीशन में कैथेटर को रिमूव करना है। तो ये था हमारा बैलून प्लेसमेंट या बैलून डायलेटर, ठीक है। तो ये था हमारा, हम आज दो चीज़ देखे, पहला था natural methods of induction of labour, then second हम देखें mechanical methods of induction of labour, ठीक है। तो इसके बाद हम जो नेक्स्ट दो जो मेथड्स है, सर्जिकल मेथड्स और फार्माकोलॉजिकल मेथड्स, वो हम वीडियो के थर्ड पार्ट में देखेंगे, जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो प्लीज़ जाके मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक करें और थर्ड पार्ट देखें। तो आज का वीडियो अगर आप लोग को समझ में आई हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you.